Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने यूट्यूब चैनल की तीन गाइडलाइंस कैसे बना सकते हैं। गाइडलाइंस बनाने का मतलब है कि जब भी कोई आपकी वीडियो के ऊपर कमेंट करने जाएगा, कमेंट बॉक्स पे जैसे ही क्लिक करेगा तो उसे सबसे पहले आपकी तीन बनाई हुई गाइडलाइंस दिखाई देंगी, जिससे आपके चैनल के ऊपर कोई भी स्पैम कमेंट या फेक कमेंट नहीं कर पाएगा। तो ये इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी लास्ट वीडियो पे जिसका सबसे पहला कमेंट था उसका चैनल आपको मेरी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा। प्लीज़ जाके इनके चैनल को सपोर्ट करें और इनके चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाके भी इनके चैनल को ज़रूर चेकआउट करें और इन्हें अपना पूरा पूरा सपोर्ट दें। अब इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। आप ये प्रोसेस मोबाइल में भी कर सकते हैं। मोबाइल की स्क्रीन छोटी होती है, इसलिए मैं आपको इस बड़ी स्क्रीन पे समझा रहा हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। अगर आप मोबाइल यूज करते हैं तो मोबाइल में आपको क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है और उसमें इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करना है जो मैं आपको इसमें बता रहा हूँ। ठीक है, सबसे पहले आपको youtube.com पे आ जाना है, ठीक है, और अपने चैनल के अंदर लॉगिन कर लेना है। मैंने इसमें लॉगिन कर लिया है। उसके बाद आपको टॉप राइट कॉर्नर में यहाँ पे अपने चैनल का आइकन दिखाई देगा, आपको इस चैनल के आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको your channel का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से आपका डैशबोर्ड जो है वाईटी स्टूडियो का वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में काफी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। उसमें आपको नीचे आना है और यहाँ पे सेटिंग का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो सेटिंग पे क्लिक करके आपको इसकी सेटिंग्स खुल जाती हैं यहाँ पे सारी। तो गाइडलाइंस आपको कैसे बनानी है उसके लिए आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी सारे ऑप्शन हैं। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा कम्युनिटी का, आपको सिंपल इस कम्युनिटी वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन ऑप्शन आपके ऊपर आ रहे हैं, ऑटोमेटेड फिल्टर्स, डिफॉल्ट्स और चैनल गाइडलाइंस। हमें गाइडलाइंस बनानी है तो थर्ड नंबर वाले पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये welcome message आप लिख सकते हैं अपने व्यूअर्स के लिए। उसके बाद यहाँ पे नीचे करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइडलाइंस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप बना सकते हैं अपनी गाइडलाइंस खुद की अपने चैनल के लिए। तो यहाँ पे आप चाहे तो टाइप कर सकते हैं, नहीं तो आपको यहाँ पे नीचे एग्जाम्पल दिए हुए हैं गाइडलाइंस के कि be civil and respectful, stick to the topic, questions welcome, no self promotion और spam, channel challenge the argument not the person. आप इनमें से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप खुद लिख सकते हैं। तो मैं आपको बना के दिखा देता हूं। जैसे सबसे पहले पे आप लिख सकते हैं बी सिविल एंड रिस्पेक्टफुल, ठीक है। उसके बाद आपको ये पहला आपका ऐड हो गया। फिर आपको ये ऐड गाइडलाइन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको सिंपल इस प्लस पे क्लिक करना है।
उसके बाद आपको फिर से नीचे आना है और इसमें से आप सिलेक्ट कर सकते हैं क्वेश्चंस welcome, ठीक है। यहाँ पे दूसरे नंबर पे ये बना दिया मैंने। उसके बाद फिर से प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं नो सेल्फ प्रमोशन और स्पैम, ठीक है, ये आप लगा सकते हैं। इनमें से आपको जो भी अच्छा लगे वो लिख सकते हैं, या अपनी तरफ से भी आप जो गाइडलाइंस बनाना चाहते हैं वो यहाँ पे लिख सकते हैं। अब मान लीजिए आपको कोई प-, इसमें से पसंद नहीं आती तो आप उसे यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको, आप जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो ये डिलीट हो गई, ठीक है। मैं दोबारा से इसमें ऐड कर देता हूँ थर्ड नंबर पे, यहाँ पे फिर से मैं इसे ऐड कर देता हूँ और उसके बाद आपको यहाँ पे ये सेव का ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो यहाँ पे सेव कर देता हूँ। तो अब ये सेव हो जाएगा और जब भी कोई आपके यहाँ पे कमेंट करने जाएगा आपके कमेंट बॉक्स में तो वहाँ पे आपको ये तीनों ऑप्शन सबसे पहले शो होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने YouTube चैनल के लिए तीन गाइडलाइंस बना सकते हैं ताकि कोई भी आपके चैनल के ऊपर, आपकी वीडियोस के ऊपर स्पैम कमेंट्स ना कर पाए।
तो फ्रेंड्स, अब आप ये अच्छे से सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से अपने YouTube चैनल के लिए गाइडलाइंस बना सकते हैं। कमेंट बॉक्स में जब भी कोई कमेंट करेगा तो उससे पहले आपकी गाइडलाइंस शो होंगी, आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.